Internal backlinks को डिस्कस करते हुए जो लास्ट वीडियो हमने अपलोड किया था उससे रिलेटेड काफ़ी सारे सवाल, कमेंट्स, मैसेजेस और ईमेल्स में मिले मुझे, जिसमें अधिकतर क्वेश्चंस का बेस था website और blog या post और page के बीच का difference. Blog और website में क्या difference है ये समझना बड़ा आसान है। एक छोटा सा एग्जांपल अभी देता हूँ, आपको कभी confusion नहीं होगा कि blog और website में क्या difference होना चाहिए। लेकिन इन दोनों के बीच में SEO के point of view से क्या difference होता है और किसे blog बनाना चाहिए, किसे website बनाना चाहिए, ये सवाल जो है वो थोड़ा सा टेढ़ा है। इसके लिए मुझे चार पाँच मिनट आपको देने होंगे। सो अगर आप भी जानना चाहते हैं कि blog और website में क्या difference है, कौन सा किस पर्पज़ के लिए बेटर है, तो अगले पाँच मिनट के लिए यहीं बने रहिए। Hello everyone, my name is Amit Tiwari from Amit Tiwari dot net और आज के वीडियो में हम बात कर रहे हैं ब्लॉग्स और website के बीच के फ़र्क के बारे में। सो technically आप जो भी इंटरनेट पर देखते हैं वो सभी website है। गूगल डॉट कॉम एक website है, जी मेल डॉट कॉम एक website है, फेसबुक डॉट कॉम एक website है और पोगो डॉट कॉम भी एक website है। करीब उन्नीस सौ तिरानवे में ईजाद हुए इस वर्ड को इंटरनेट या वर्ल्ड वाइड वेब पर बनी हुई सारी प्रॉपर्टीज़ के लिए यूज़ किया जाता है। सो blog भी एक तरह की वेबसाइट्स होती हैं, राइट। लेकिन हमें website और blog के बीच में SEO के लिहाज से फ़र्क देखना है। सो वापस आते हैं SEO पॉइंट पर। Website और blog के बीच में नोटबुक और डायरी वाला difference होता है। Website किसी सब्जेक्ट के नोटबुक या कॉपी की तरह होती है और blog डायरी की तरह होती है। आप लोगों में से कितने लोगों ने डायरी लिखी है बचपन में, या अगर अभी भी लिखते हैं तो आई वोंट जज you. डायरी में हर रोज़ एक नए page पर डेट डाल के आप दिन भर के अच्छे बुरे इंसिडेंट्स को लिख डालते हैं, राइट। Blog डायरी का एक डिजिटल वर्जन होता है। आप जो भी एक्सपीरियंसेस हैं आपके, जो भी आप कहना चाहते हैं, आप उन्हें एक्सप्लेन करते हैं, डिटेल में लिखते हैं, बट page बाय page लिखते हैं और ये पेजेस डेट या दिन के हिसाब से अलग अलग होते हैं, राइट। Website नोटबुक की तरह होती है, एक सब्जेक्ट की एक नोटबुक और एक इंडस्ट्री या एक बिजनेस के लिए एक website. पूरी नोटबुक या कॉपी में हर page पर अलग अलग टॉपिक लिखा होता है और कॉपी का कंटेंट डेट पर डिपेंड नहीं करता है, बल्कि जिस भी टॉपिक को आप कवर कर रहे हैं उसे पूरा कवर करने पर डिपेंड करता है। एक नॉर्मल ट्रेंड आजकल है कि बिजनेस website में भी blog का एक सेक्शन होता है। कुछ दोस्तों ने सवाल पूछा कि internal backlinks के लेवल्स में blog post को भी क्या शामिल किया जा सकता है, एंड इसका जवाब असल में डिपेंड करता है आपकी website के यूआरएल स्ट्रक्चर पर। मान लेते हैं कि आपकी website है एग्जाम्पल डॉट कॉम और इसमें पेजेस के यूआरएल हैं example dot com slash page one और example dot com slash page two slash page three and so on. Now इस website में blog सेक्शन कई तरह से हो सकता है। अगर ये blog dot example dot com है तो फिर आपकी website ही अलग हो गई, blog भी अलग हो गया, क्योंकि सब डोमेन्स अलग अलग होते हैं। सो इंटरनल बैकलिंकिंग भूल जाइए। दूसरा स्ट्रक्चर हो सकता है example dot com slash blog slash blog post one. इस तरह के यूआरएल स्ट्रक्चर में आपकी blog post का जो पेरेंट है वो है ये blog, तो blog आपके लिए मेन page होगा और आपका लेवल वन page blog के साथ डील करेगा और आपको post को बाकी पेजेस के साथ मिक्स नहीं करना चाहिए। थर्ड टाइप का blog post स्ट्रक्चर हो सकता है example dot com slash blog post one और example dot com slash blog post two.
इस तरह की यूआरएल स्ट्रक्चर आजकल काफ़ी कॉमन है। वर्डप्रेस प्लेटफॉर्म ने इसे काफ़ी पॉपुलर बना दिया है और इस तरह की यूआरएल स्ट्रक्चर में आप डिसाइड कर सकते हैं कि एक ब्लॉग पोस्ट किस लेवल के पेज में आएगी, बिकॉज पोस्ट और पेज में कोई difference नहीं होता है। कंफ्यूज्ड? पोस्ट और पेज के बीच में difference पर अभी एक मिनट में आते हैं, बट उससे पहले एक एग्जांपल देख लेते हैं इस टॉपिक के लिए। सपोज आपकी website है गिफ्ट डिलीवरी बिजनेस के लिए और आपकी website में लेवल दो के पेजेस हैं केक और चॉकलेट के बारे में। लेवल थ्री में आपने चॉकलेट के नीचे और भी पेजेस बना लिए हैं, लाइक चॉकलेट गिफ्ट्स और chocolate guides. I don't know, I I hate chocolate, so मुझे नहीं पता एग्जाम्पल में क्या आइडिया आना चाहिए, but you get the point. So ये website का स्ट्रक्चर है और दूसरी तरफ इसी website में एक blog का सेक्शन है जिसमें एक ब्लॉग पोस्ट है चॉकलेट रेसिपीज के बारे में। सो अगर इस पोस्ट का यूआरएल थर्ड स्टाइल में है, something like example dot com slash chocolate dash recipes, तो आप इसे पेज लेवल्स में कहीं पर भी अपने हिसाब से कनेक्ट कर सकते हैं, बिकॉज आपको पता है कि आपने पोस्ट बनाई है या पेज बनाया है, बट सर्च इंजन्स को कैसे पता लगेगा? यूआरएल स्ट्रक्चर तो इंडिपेंडेंट है, बाकी और क्या अलग हो सकता है। अगर आप अपनी ब्लॉग पोस्ट में कोई डिफरेंट मेन्यू यूज़ कर रहे हैं, साइड बार यूज़ कर रहे हैं, तो वो सेकेंडरी कंटेंट में आ जाएगा और आपको इंटरनल लिंक्स मेन कंटेंट से पास करनी है। तो आप इस ब्लॉग पोस्ट को लेवल टू में ला सकते हैं या लेवल थ्री में ला सकते हैं, जैसा भी आपका पोस्ट कंटेंट है उस हिसाब से आप इसे लिंक कर सकते हैं, क्योंकि पोस्ट और पेज में technically कोई भी difference नहीं होता है। देखिए, किसी भी website के पार्ट्स होते हैं पेजेस, यानी कि वेब पेजेस। पेज का फिजिकल वर्ड में क्या मतलब होता है? पन्ना या कागज का एक टुकड़ा। वेबसाइट्स के टर्म में पोस्ट एक ऐसा पेज है जो क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में किसी और पोस्ट के आगे आता है। रिमेंबर, मैंने बोला था ना कि ब्लॉग एक डायरी की तरह होता है और डायरी के पेजेस क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में होते हैं। डेट वाइज एक के बाद एक आते हुए पेजेस को अपने से पहले वाले पेज की बात को आगे बढ़ाना होता है। पोस्ट वर्ड का लिटरल मीनिंग होता है सबसीक्वेंट टू। Website का एक पेज किसी और टॉपिक को कवर कर सकता है, दूसरा पेज किसी दूसरी डायरेक्शन में जा सकता है, लेकिन ब्लॉग का एक पेज डेट पर डिपेंड करता है। सो पोस्ट और कुछ नहीं, पेज का सिर्फ एक टाइप है। इस पोस्ट और पेज के confusion को वर्डप्रेस प्लेटफॉर्म और बढ़ा देता है। वर्डप्रेस को एक ब्लॉगिंग प्लेटफॉर्म के तौर पर डेवलप किया गया था, इसलिए आज भी वर्डप्रेस के डैशबोर्ड में पोस्ट का ऑप्शन पेज से ऊपर आता है। वर्डप्रेस डैशबोर्ड में पोस्ट ऑप्शन पर क्लिक करके जब आप एक पेज बनाते हैं तो वो ब्लॉग सेक्शन में क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में अपने आप दिखाई देने लगता है। इन सभी पोस्ट को आप एक कॉमन साइड बार दे सकते हैं, इनकी अपनी अलग कैटेगरी इत्यादि वगैरह हो सकती है, बट वो पोस्ट पेज या वेब पेज का एक टाइप है, कोई बिल्कुल अलग चीज़ नहीं है। वर्डप्रेस ब्लॉगिंग का एक प्लेटफॉर्म भर है, ब्लॉगिंग की डेफिनेशन नहीं है। गूगल सर्च इंजन का सिर्फ एक टाइप है, खुद सर्च नहीं है। हमेशा याद रखिए कि आपको मेन टॉपिक पर फोकस करना है, थ्योरी को समझना है, प्रैक्टिकल अपने आप आ जाता है। So thank you so much watching this video. My name is Amit Tiwari from Amit Tiwari dot net and I will see you next time. Take care.